नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की Hindi की क्लास में। तो आज की क्लास हमारी yugam shabdों से रिलेटेड रहेगी, क्योंकि आजकल जो भी पेपर हो रहे हैं उसमें Hindi के yugam shabd बहुत पूछे जाने लगे हैं। yugam shabd कह सकते हैं आप, चाहे आप कह सकते हैं श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द, इसके अलावा आप कह सकते हैं सम ध्वनि भिन्नार्थक शब्द। इसमें दो ऐसे शब्द होते हैं जो देखने में और सुनने में लगभग एक जैसे लगते हैं, लेकिन इनका अर्थ बिल्कुल अलग होता है और इस प्रकार के शब्द एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो मैं आपके लिए कुछ इम्पोर्टेंट, काफ़ी महत्वपूर्ण शब्द लेके आई हूँ जो आपके लिए काफ़ी उपयोगी हो सकते हैं। तो देख लेते हैं ये कौन-कौन से शब्द हैं। सबसे पहले है अनल। अनल का अर्थ होता है आग, और अनिल, अनिल का अर्थ होता है हवा, ठीक है। नेक्स्ट है अभिराम। अभिराम का अर्थ होता है सुंदर, और अविराम का अर्थ होता है बिना रुके निरंतर। अविराम बिना रुके निरंतर। आगे है अवलंब। अवलंब का अर्थ होता है सहारा, और अविलंब का अर्थ होता है तुरंत, बिना देरी के, बिना विलंब किए, ठीक है। नेक्स्ट है जी अवधि। अवधि का अर्थ होता है समय सीमा। समय के लिए हम इस शब्द का प्रयोग करते हैं। इसके अलावा दूसरा शब्द है मिलता जुलता अवधि। अवधि बड़ी की मात्रा लगी है इसमें, तो इसका अर्थ है Hindi की एक बोली है अवधि। अवधि जो हम कह नहीं देते, अवधि बोली कह लीजिए, भाषा भी कह दिया जाता है, ठीक है। तो ये होगी Hindi की एक बोली। नेक्स्ट है जी अली या आली। इसमें दोनों में ही लय को छोटी की मात्रा लगी है, तो इसका अर्थ होता है भौरा, भौरा, भंवरा। और अगला है अली, आली। इसमें सिर्फ फर्क है कि बड़ी की मात्रा लगी है, तो इसका अर्थ होता है सखी, सहेली, ठीक है। आगे है अलीक। अलीक का अर्थ हो गया असत्य, व्यर्थ, ठीक है। और अलिक, अलिक का अर्थ होता है ललाट। ये आपके लिए शब्द काफ़ी महत्वपूर्ण इसलिए भी हो सकते हैं क्योंकि अ, कई शब्दों के हमें अर्थ पता नहीं चलते, तो ये शब्दार्थ में भी आपके बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आदि। इसका अर्थ हो गया प्रारंभ, प्रथम, या अब हम ये नहीं कह देते, अ, आदि, अ, कई सारे शब्द लिख के पीछे आदि लगा देते हैं, तो उसका अर्थ होता है वगैरह वगैरह, मतलब कि, ठीक है। तो ये वो आदि है। और आदि इसमें बड़ी की मात्रा लगी है, तो इसका अर्थ होता है अभ्यस्त, अभ्यस्त, ठीक है, कुशल। नेक्स्ट है असन। असन होता है भोजन, और आसन बैठने की जगह, ठीक है। आहार भोजन, आहार भी भोजन होता है, और आहार आ जाए तो इसका अर्थ हो गया तालाब, ठीक है।
नेक्स्ट है अचल। अचल क्या हो गया? अचल, स्थिर, जो स्थिर है। अचल मतलब स्थिर है। अचला पृथ्वी। अंबुज ज कमल, अंबुज कमल और अंबुद बादल, ठीक है। ये बहुत इम्पोर्टेंट है दोनों, बहुत बार पूछा जा चुका है, अंबुज और अंबुद। नेक्स्ट है अकर। अकर का अर्थ होता है विकट, न करने योग्य। और आकर, आकर का अर्थ होता है खजाना। ये आकर शब्द बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। आगे है अकुल। क्या है? अकुल, इसका अर्थ हो गया कुलहीन। आकुल, आकुल व्याकुल हम कह देते हैं ना, आकुल व्याकुल हो गए, तो इसका अर्थ हो गया व्याकुल। नेक्स्ट है अतप। अतप मतलब जो तपा हुआ नहीं है, शीतल। और आतप, आतप का अर्थ हो गया धूप। धूप देखने में बिल्कुल अंतर थोड़ा सा है, लेकिन अर्थ में देखें तो बहुत ज़्यादा अंतर है, बिल्कुल एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है। नेक्स्ट है जी अपत्य। अपत्य, अपत्य का अर्थ होता है संतान। अपथ्य, अपथ्य का अर्थ हो गया परहेज करना। अविग ज्ञाता, बहुत कुछ जानने वाला। और अविग, बस इसमें सिर्फ भय और वय का अंतर है, इसका अर्थ हो गया मूर्ख, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे आ गया जी अशोच। अशोच सोच रहित। अशौच अपवित्र। उपल पत्थर। उपला कंडा, उपला कंडा, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही मिलता जुलता और है, इसका अर्थ हो गया उत्पल। उत्पल का हो गया कमल, उत्पल कमल, ठीक है। नेक्स्ट है कुल। कुल का अर्थ क्या हो गया? वंश। कूल, कूल का अर्थ हो गया किनारा। कलश घड़ा। कुलिश हीरा या वज्र। नेक्स्ट है कच। कच होते हैं बाल, शब्द अर्थ में भी इसको आप याद रखना, कच होते हैं बाल और कुच होता है स्तन। इसके अलावा कूच आ जाए तो प्रस्थान करना, कूच करना, ठीक है। ये तीनों ही काफी इंपॉर्टेंट है। आगे है कपिश। कपिश का अर्थ होता है भूरा, बादामी रंग का, ठीक है। कपीश हनुमान। कपिस, कपिश और कपिस में बिल्कुल थोड़ा सा अंतर है। कपिस का अर्थ होता है रेशमी वस्त्र। नेक्स्ट है कटिबद्ध, कटिबद्ध तैयार तत्पर, कटिबंध कमरबंद। करी, यहाँ पर करी नहीं है, कटी है, थोड़ा सा इसको करेक्ट कर लेना, यहाँ पर कटी है। कटी का अर्थ होता है कमर और किटी का अर्थ होता है सुअर, किटी का अर्थ होता है सुअर, ठीक है। नेक्स्ट है कीट, कीट का हो गया कीड़ा, ये तीनों मिलते जुलते हैं, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है केशर, केशर हो गया कुमकुम और केसर, केसर हो गया सिंह की गर्दन के बाल, ठीक है, ये सिंह की गर्दन के बाल होते हैं जो उसकी शोभा बढ़ाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कोर किनारा, कौर ग्रास, क्षति हानि, क्षिति पृथ्वी, ठीक है। लिखने में पृथ्वी में ये रह इस तरह से आएगा। ग्रह नक्षत्र, ग्रह घर। आगे है जगत, इसका खास ध्यान रखना है। जगत इसका अर्थ होता है कुएं का किनारा, और जगत यहाँ पर हलंत लगा है, सिर्फ अंतर सिर्फ इतना इसमें हलंत लगा हुआ है तो इसका अर्थ हो गया संसार। आगे है तनु पतला, तनु ऊ की मात्रा बड़ी लगी है तो इसका अर्थ हो गया पुत्र। परुष कठोर, पुरुष आदमी, ये परुष बहुत बहुत जितना कह दीजिए उतना इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। परुष का अर्थ होता है कठोर। इसके अलावा है पावस, पावस का अर्थ हो गया वर्षा और पायस का अर्थ हो गया खीर। भवन मकान, भुवन संसार, ठीक है। आगे है भीति, डर हो गया, भीति हो गया दीवार। हाल दशा, हाला शराब। हेम सोना, हैम शिव या ओसकण। एक एक शब्द को आपको ध्यान में रखना है। घृत, घृत हो गया घी, धृत हो गया धारण किया गया, ठीक है। द्वीप, इसे हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, द्वीप, यहाँ पर वह लग के हाथी और द्वीप टापू, द्वीप हाथी, द्वीप टापू। नेक्स्ट है पशु, पशु का हो गया जानवर और पांशु का हो गया रेत, इसका मीनिंग याद रखना है। तो ये थे हमारे मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट समध्वनि भिन्नार्थक शब्द या श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द आप इसे कह सकते हैं। आप इसको लिख भी सकते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छी लगी तो लाइक करना और कमेंट करना कि आपको ऐसी क्लास चाहिए आगे इन्हीं शब्दों की, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.